So hello, I am Divya, I am from Techpile Technology Private Limited Lucknow. Basically बहुत सारे स्टूडेंट्स को यह दिक्कत है कि फ़ोन से टास्क करना है और फ़ोन से टास्क कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, जैसे H T M L, C S S, JavaScript के टास्क या कोई भी आपको वेब पेज बनाना हो, तो कैसे हम फ़ोन से उन टास्क को कंप्लीट कर सकते हैं और उसके बाद हम आगे उसको रन करा सकते हैं, उसका आउटपुट देख सकते हैं। तो इसके लिए आपको दो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने हैं। जो भी स्टूडेंट Techpile से जुड़े हुए हैं उनको दो सॉफ्टवेयर्स डाउनलोड करने हैं। जो सबसे फर्स्ट सॉफ्टवेयर है, आप प्ले स्टोर पे जाइए और वहाँ पे आप टाइप कीजिए ए डब्ल्यू डी। वहाँ पे आप टाइप कीजिए ए डब्ल्यू डी। ए डब्ल्यू डी आप जब टाइप करेंगे तो यहाँ पे आएगा इंस्टॉल का ऑप्शन, आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। ये बहुत छोटी सी फाइल है, चार एम बी की मुश्किल से। तो आप यहाँ पे ए डब्ल्यू डी आ रहा है, उसमें आप इसको आप इंस्टॉल करिए और एक दूसरा सॉफ्टवेयर और आप इंस्टॉल करिए जिसका नाम है कैम स्कैनर। तो ये दोनों अलग-अलग पर्पस के लिए मैं बोल रही हूँ। जैसे आपको ए डब्ल्यू डी इंस्टॉल करना है ताकि आप कोड लिख सकें, रन करा सकें, और आपको कैम स्कैनर डाउनलोड इसलिए करना है ताकि आप उस जो भी आपके आउटपुट आ रहे हैं उनका आप एक साथ पी डी एफ बना के सारे आउटपुट्स का और हमें सेंड कर सकें। जैसा आप जानते हैं टास्क वगैरह सेंड करना होता है आप लोगों को, तो ये जो है इंस्टॉल हो गया A W D. I D E for web development. अब यहाँ पे हमको क्या करना है कि सबसे फर्स्ट ये दो एप्लीकेशंस हमारे फ़ोन में आ गए, आप देख सकते हैं यहाँ पे दो एप्लीकेशन ए डब्ल्यू डी और कैम स्कैनर, ये दोनों आ गए। अब हमें ये करना है कि हमें जाना है फाइल मैनेजर में। मैंने बहुत सिंपल सा मेथड ढूंढने की कोशिश की, आप लोग को अगर कोई और मेथड पता हो या किसी और तरीके से आप कर रहे हैं पहले से तो आप करते रहिए, बहुत अच्छी बात है। जो लोग नहीं कर पा रहे हैं मैं उनके लिए बता रही हूँ। फाइल मैनेजर में आपको जाना है और यहाँ पे आपको एक फ़ोल्डर बनाना है ताकि आप उसमें अपने सारे एप्लीके सारे जो आपके टास्क हैं, सारे जो आप वेब पेजेस बना रहे हैं उनको एक साथ रख सकें। तो उसके लिए आपको चाहे आप एस डी कार्ड और इंटरनल स्टोरेज अगर दोनों हैं आपके फ़ोन में तो दोनों का ऑप्शन दिखेगा। कहीं पे भी जाइए, बस आप एक फ़ोल्डर क्रिएट करिए। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेरे फ़ोन में यहाँ पे ये बटन्स बने हुए हैं, यहाँ पे क्लिक करने पे क्रिएट फोल्डर का ऑप्शन आ रहा है। ये मैं कहाँ क्रिएट कर रही हूँ? ये मैं ना तो कैम स्कैनर में कर रही हूँ, ना ही ए डब्ल्यू डी में कर रही हूँ, ये मैं कर रही हूँ सिंपल सा माई फाइल्स या फाइल मैनेजर जो भी आपके फ़ोन में हो उसके अंदर आपको एक फ़ोल्डर बना लेना है। जैसे हमने यहाँ पे बनाया एक फ़ोल्डर टास्क नाम का, ये हमने एक फ़ोल्डर बना दिया टास्क वन नाम का, सॉरी टास्क नाम का, बस हो गया। इसको हमने मिनिमाइज़ किया। अब हम चलते हैं कोड बनाते हैं। इसके लिए हमने ए डब्ल्यू डी को ओपन किया और ए डब्ल्यू डी को जैसे ही आप ओपन करेंगे ये एक ब्लैक स्क्रीन आएगी। यहाँ पे आपको ये तीन बटन्स दिख रहे हैं, इस पे क्लिक करना है और आपको जाना है नया प्रोजेक्ट हमें क्रिएट करना है जिसके अंदर बहुत सारे वेब पेजेस होंगे। तो हमने क्लिक किया क्रिएट प्रोजेक्ट। अब यहाँ पे नेम, नेम ऑप्शनल है, आप ना दीजिए कोई दिक्कत नहीं। रूट डायरेक्टरी, रूट डायरेक्टरी में आपको वही फोल्डर सेलेक्ट करना है जो अभी अभी आपने बनाया है फाइल मैनेजर के अंदर। तो हम यहाँ से सर्च वाले आइकन पे क्लिक करते हैं, पूछेगा फाइल्स को एक्सेस करने के लिए अलाउ चाहिए तो अलाउ कर दो आप। और यहाँ पे आप, अगर आप में, मैं फिर से बता रही हूँ, अगर आप में जो दोनों होगा, अगर एसडी कार्ड और वो, तो कैसे भी आप उस फोल्डर को सर्च करिए जो अभी अभी आपने बनाया। जैसे हमने टास्क बनाया, इसको हमने सेलेक्ट किया, ओके किया। अभी मैं जल्दी बता रही हूँ, आप धीरे धीरे देख के कर लीजिएगा और कोई भी इशू है आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। ये हमारा एड्रेस जो है वो हो गया। अब हमने इस क्रिएट पे क्लिक किया, कनेक्शन अपने आप बना हुआ है, इसको आपको करने की ज़रूरत नहीं है। प्रोजेक्ट नेम, आप प्रोजेक्ट नेम में डालिए, जैसे हमने यहाँ प्रोजेक्ट नेम में डाला, हमने लिखा H T M L task one, ये हमने प्रोजेक्ट नेम डाल दिया। लोकेशन, प्रोजेक्ट लोकेशन सेम जो अभी आपने फोल्डर फोल्डर सेलेक्ट किया वो अपने आप आ जाएगा, तो सेम हमें ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। और फोल्डर नेम, आप फोल्डर नेम ना करिए, सेम जो प्रोजेक्ट नेम दिया वही फोल्डर नेम बन जाएगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए हैं कि आप पहले से कोई फाइल चाहते हैं, जैसे सी एस जे एस का फोल्डर चाहते हैं, सी एस एस का एक फोल्डर चाहते हैं, जे एस का फोल्डर जिसमें हम एक्सटर्नल जे एस रखेंगे JavaScript, और सी एस एस का फोल्डर जिसमें एक्सटर्नल सी एस एस रखेंगे, एक by default index dot H T M L चाहते हैं। अगर आप उस सी एस एस के अंदर एक style dot C S S और स्क्रिप्ट डॉट जे एस बनाना चाहते हैं तो वो भी बना लीजिए और इसको क्रिएट कीजिए। ये देख रहे हैं आप H T M L task one नाम का फोल्डर बना, इसमें एक index dot H T M L तो, तो बना ही, एक जे एस बना, एक सी एस एस बना। अब अगर आपको दूसरा एच टी एम एल भी क्रिएट करना हो तो यहाँ पे आप H T M L task one पे लॉन्ग प्रेस करिए और फोल्डर नहीं बनाना है, फाइल बनाना है, क्रिएट फाइल, और फाइल में जैसे हमें बनाना है index one dot H T M L, तो हमने लिखा इंडेक्स वन डॉट और यहाँ पे हमने click, sorry, index one dot H T M L करना है तो हमने यहाँ पे क्लिक किया डॉट एच टी एम एल, आपने ओके किया। आप देख रहे हैं, एक सेकेंड मैं इसको फिर से क्रिएट करके आपको दिखाती हूँ, शायद कोई इशू हुई। यहाँ पे हमने क्लिक किया, क्रिएट फाइल पे गए और यहाँ पे सपोज हमने क्लिक किया demo dot H T M L, तो हमने लिखा demo dot H T M L और यहाँ पे आप देख सकते हैं demo dot H T M L same H T M L का पेज बन गया है। सी एस एस के अंदर कोई सी एस एस बनाना है तो आप इस पर लॉन्ग प्रेस करिए और आप style one dot C S S dot C S S आप लगा दीजिए, वो सी एस एस की फाइल बन जाएगी। अब आपको इंडेक्स डॉट एच टी, जैसे हमें index dot H T M L पे काम करना है तो हम यहाँ पे आएंगे, index dot H T M L आप देख सकते हैं अभी सिलेक्टेड है, तो यहाँ पे हम आएंगे और जैसे हमें कोड करना है, हमें यहाँ डिवीज़न बनाना है तो हमने लिखा डिव और डिव की क्लोजिंग की, इसके अंदर हमने लिखा हेलो, ठीक है। इसकी अगर हमें आईडी देनी है, हमने स्पेस दिया, आईडी यहाँ पे लिखा और आईडी की वैल्यू हमने दे दिया आईडी इक्वल्स टू ID equals to double inverted के अंदर हमने लिखा, सपोज हमें डीव वन देना है इसकी आईडी, तो हमने लिखा डीव वन, ऐसे हमने इसकी आईडी भी दे दी। तो इस तरीके से ये, ये आपका डिवीज़न बन गया। अब अगर आप इसमें CSS लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हैं। अभी हमने क्या किया, इसको इस पर क्लिक किया और यहाँ से सेव होगा। आपको इसे रन करा के देखना है तो आप देख सकते हैं व्यू इन ब्राउज़र करिए और यहाँ पे ब्राउज़र में देख सकते हैं छोटा सा हेलो दिख रहा है। ये बहुत छोटे छोटी आपको चीज़ें यहाँ पे दिखेंगी ताकि आप उसको प्रॉपर, एक सेकेंड, ये ब्रेक आ रहा है, तो बहुत छोटी छोटी चीज़ें दिखेंगी। तो जितना भी आप बनाएंगे एक ही पेज पे दिख जाएगा। आप उसको बड़ा करना चाहें तो बड़ा करके थोड़ा सा देख सकते हैं। तो यहाँ से हो गया। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि जैसा हमने CSS और JS का फाइल बनाया था तो ये दोनों अपने आप ही इस, इस फाइल में लिंक हैं। अब जैसे हम कोई आपको एक्सटर्नल CSS लगा के दिखाते हैं, हम CSS के अंदर आए स्टाइल डॉट CSS। अब हम बॉडी का जो बैकग्राउंड है वो चेंज कर देते हैं और फिर देखते हैं कि काम कर रहा है एक्सटर्नल CSS कि नहीं कर रहा है। तो कलर हमने कर दिया इसका वाइट, बैकग्राउंड कर दिया ब्लैक। ये सेव करने के लिए इस सेटिंग पे क्लिक करें, सेव पे क्लिक करें। और आ, क्योंकि CSS की फाइल को ब्राउज़र में रन नहीं कराते तो ठीक है, index dot H T M L में बाय डिफ़ॉल्ट ये आ, यहाँ पे देख सकते हैं आप लिंक होके आया ही है। अब हम इसको रन करा के देखते हैं कि काम कर रहा है कि नहीं। व्यू इन ब्राउज़र में गए, आप देख रहे हैं काम कर रहा है। ये टेक्स्ट की कलर जो है वो वाइट हो गया, ये ब्लैक हो गया। ऐसे आप JS को भी यहाँ पे JS का भी काम कर सकते हैं, CSS का भी काम कर सकते हैं। जैसे आपको इमेजेस लगानी है, ठीक है, इमेजेस लगानी, इमेजेस के लिए फोल्डर बनाना है तो आप इस पर क्लिक करिए। जो आ, आप H T M L task one है इस पर लॉन्ग प्रेस करिए और अभी हमें फोल्डर बनाना है। हमने क्या फोल्डर क्रिएशन और यहाँ से हमने लिख दिया इमेजेस, इमेजेस नाम का एक फोल्डर बनाया, ओके किया। अब इसमें हमें इमेजेस रखनी है तो आप क्या करिए, फाइल मैनेजर में जाइए, वहाँ से कोई भी इमेज जो है उसको इस फोल्डर में मूव करा दीजिए, कॉपी करा दीजिए और उसके बाद आप उस इमेज को यहाँ पे यूज़ करिए। जैसे मैं एक करके आपको दिखाती हूँ, जैसे आप देख सकते हैं ये फाइल मैनेजर है मेरा, मैंने इसको ओपन किया। अब यहाँ पे डीसिम के अंदर कैमरा के अंदर ये मैंने एक इमेज छोटी सी बनाई हुई है, ए डॉट जे पी जी नाम की एक इमेज है। हम इसको उस फोल्डर में मूव कराना चाहें जो अभी हमने फोल्डर बनाया है उसके अंदर इमेजेस फोल्डर में, तो हमने क्या किया कि यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे मोर का ऑप्शन दिख रहा है, मोर पे क्लिक किया और कॉपी, कहाँ पे कॉपी करना है, इंटरनल स्टोरेज के अंदर। यहाँ आए, इसमें नीचे हमने फोल्डर बनाया था टास्क, इसके अंदर इमेजेस के अंदर, और यहाँ पे आप देख सकते हैं पेस्ट का ऑप्शन दिख रहा है, हमने paste A dot J P G आ गया। अगर आपको इसको रीनेम करना है तो इस पर क्लिक करिए और यहाँ से रीनेम कर दीजिए, जो भी आपको करना है आप कर सकते हैं। अब ये ए डॉट जे पी जी हमें लगाना है वहाँ पे, तो हम कैसे लगा सकते हैं, हम वापस आते हैं कैम इस ए डब्ल्यू डी में, और इमेजेस में भी आपको दिख नहीं रहा है क्योंकि ये रिफ्रेश नहीं हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप छोड़ दीजिए, आपने इमेजेस रखा तो है। और उसके बाद जैसे हमें यहाँ पे इमेज लगानी है, हमने क्लिक किया, हमने लिखा I M G S R C equals to, अब वो फोल्डर के अंदर है तो इसलिए पहले फोल्डर का नाम लिखना पड़ेगा, तो फोल्डर का नाम जो है वो है इमेजेस, फोल्डर का नाम है इमेजेस। यहाँ पे हमने लिखा स्लैश और इमेज का क्या नाम है, ए डॉट जे पी जी। अब हमें क्या करना है, बस हो गया, इसको क्लोज करना है, तो हमने इसको सॉरी हमने इसको क्लोज किया, ये हो गया क्लोजिंग। तो ये इमेज इमेज हमने लगा दिया इमेजेस के अंदर ए डॉट जे पी जी नाम से। यहाँ से हमने इसको, इस फाइल को सेव किया, यहाँ से हमने व्यू इन ब्राउज़र में इसको रन कराया और आप देख रहे हैं ऊपर छोटा सा हेलो दिख रहा है और ये बहुत बड़ी सी इमेज दिख रही है। आप इसका हाइट विड्थ सेट करिए और ये सही हो जाएगा। इस तरीके से आप HTML के page, H T M L, C S S या JavaScript के कोड रन करा सकते हैं और एक्सटर्नल का भी यूज़ कर सकते हैं और रन करा सकते हैं। अब जैसे आपका जो भी आउटपुट आया, जैसे अभी हम इस फाइल को रन कराते हैं, जैसे हमने व्यू इन ब्राउज़र किया, ये हमारा आउटपुट आया, हम इसको जो है वो भेजना चाहते हैं, ठीक है। जैसे आप लोग को एक फ़ाइल बनाना है सारे आउटपुट्स का, तो हमने क्या किया, इसका एक स्क्रीनशॉट लिया, ये स्क्रीनशॉट हो गया और स्क्रीनशॉट के बाद अब हमें क्या करना है, वो गैलरी में सारे स्क्रीनशॉट्स दिखेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट दिख रहा है, ये हमने अभी भी बनाया था, ये हमारा पहला टास्क है। तो अब हमें इसको क्या करना है कि इसे हमें कैम स्कैनर के थ्रू एक पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट करना है। तो पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट करने के लिए आपको ये करना होगा, आप इस पर क्लिक करिए और उसके बाद, या फिर आप कैम स्कैनर से डायरेक्ट आप पीडीएफ में बनाने के लिए सारे आउटपुट को एक पीडीएफ बनाने के लिए आप जाएंगे कैम स्कैनर में, और कैम स्कैनर में जो भी फाइल, जो भी जेपीजी आप सेलेक्ट करेंगे वो उसका पीडीएफ बना देगा, शेयर का भी ऑप्शन देगा। आप इसको क्लिक क्लिक करिए और यहाँ से आप सेटिंग थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, इसको अलाउ करना पड़ेगा सब कुछ, तो हम इसको अलाउ कर सक कर देते हैं थोड़ा सा। परमिशन, कैमरा, स्टोरेज, सारा परमिशन हमने दे दिया। अब हम इसको ओपन करते हैं, ये ओपन हुआ। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि स्कैन करके उसका पीडीएफ बनाना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कैमरे का आइकन दिख रहा है, कैमरे के आइकन पे क्लिक करेंगे और जहाँ से भी इमेजेस उठानी है, जैसे हमें इमेज उठानी है फ्रॉम द गैलरी, तो ये गैलरी का ऑप्शन है, यहाँ से हमने यहाँ से हमें ये वाली इमेज उठानी है, तो हमने इस पर क्लिक किया। सपोज़ हमें ये भी उठानी है, हमने इस पर भी क्लिक किया, दो इमेजेस आई, ठीक है। और उसके बाद आपको कोई और भी इमेज लानी है तो आप कर सकते हैं। हम यहाँ हमने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया सारा, और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है इंपोर्ट, इंपोर्ट टू, तो हमने इंपोर्ट किया। स्कैन हो जाएगा ये और कुछ ही देर में वहाँ पे आ जाएगा। आपको अगर सेट करना है, कट करना है तो वो भी हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक दो ये इमेजेस आ गए। हमें इसका पीडीएफ कन्वर्ट करना है तो ऊपर यहाँ पीडीएफ का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ आप देख सकते हैं ये पीडीएफ। इन सबको आप हटा दीजिए, रिमूव आप वाटर मार्क मत करिएगा, नहीं तो आपसे ये पेमेंट के लिए मांगने लगेगा। रिमूव वाटर मार्क छोड़ दीजिए, वैसे ही कोई दिक्कत नहीं है। पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे शेयर करना है इसको, या फिर हो गया ये। सपोज़ ये किस नाम से आया, कैम स्कैनर सिक्स फोर ट्वेंटी ट्वेंटी के नाम से ये आया हुआ है, ठीक है। अब हमें इसको क्या करना है कि ये एक फ़ाइल आ गई हमारे में, हमें इसको क्या करना है कि अपलोड करना है, जैसे टास्क। तो हम आपको दिखाते हैं कैसे आप अपलोड कर सकते हैं। कैम स्कैनर में ये बन गया है, पीडीएफ में कन्वर्ट हो गया है। अब हम आते हैं गूगल पे और वहाँ से जैसे हम लोग टास्क आपको दे, देते हैं, आप टास्क कंप्लीट करके हमें सबमिट करते हैं, तो वो आप कैसे कर सकते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे ओपन किया techpile dot in slash S T, ये ओपन होके आया। यहाँ पे जो है ये मैंने अपना प्रोफाइल ओपन किया और यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं, इसको हम क्लोज़ करते हैं। यहाँ पे ऑप्शन है टू डे टास्क नाम का। टू डे टास्क पे हमने क्लिक किया तो आपको जितने सारे टास्क हैं वो टास्क दिखेंगे और उसमें आपको कोई भी फाइल सबमिट करनी होगी। तो अभी जो कैम स्कैनर के अंदर हमने फाइल बनाया था वो सिक्स फोर नाम से कुछ ऐसा था। तो हम टू डे टास्क पे क्लिक करते हैं। गिव मी अ मिनट, या फिर आपको सारे मेन्यूज़ यहाँ पे भी दिखते हैं, यहाँ पे क्लिक करने पे, तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं। आप इसको रन हो जाने दें, फिर मैं बताती हूँ। अब वहाँ से आपको फ़ाइल सेलेक्ट करनी होगी और वहाँ से आपको रन करा, सॉरी, वहाँ से आपको प्रोजेक्ट सबमिट करना होगा। तो ध्यान से, क्योंकि जैसे ही आप फ़ाइल सेलेक्ट करके ओपन करते हैं वैसे ही सबमिट हो जाता है, तो आप ध्यान से सेलेक्ट करें कि किस नाम की फ़ाइल है और कौन सा हमें सबमिट करना है। तो उसके लिए आप टुडे टास्क में आएंगे और ये ओपन क्यों नहीं हो रहा है, एक मिनट का वक्त दें आप हमें।
मैं फिर से ओपन करके दिखाती हूँ क्योंकि पता नहीं कि ओपन नहीं हो रहा है। जैसे हम यहाँ आए, हमने पासवर्ड डाला और उसके बाद ओपन किया। यहाँ से हमने टुडे टास्क को ओपन किया। ओके, ये ओपन हो गया। अब सपोज़ हमें क्या करना है कि हमें ये H T M L seventh lecture में सबमिट करना है, तो यहाँ से हम क्लिक करेंगे click to submit. Click to submit पे जब हम क्लिक करेंगे तो ये आपसे चूज़ करने का ऑप्शन देगा। तो आप फाइल्स में जाइए, फाइल्स में आप जाइए और फाइल्स में हमने कहाँ रखा है, कैम स्कैनर के अंदर है। तो आप यहाँ से देखेंगे आपको सारी फाइल्स दिखेंगी। जैसे मुझे फाइल मैनेजर में आना है, फाइल मैनेजर में हम आए और फाइल मैनेजर में आप देखेंगे तो यहाँ कैम स्कैनर का एक अ, अलग से फोल्डर बना हुआ है। कैसे करना है आपको, आपको इस पे जाना है और उसके बाद नीचे से फाइल मैनेजर में जाना है। फाइल मैनेजर में आपको ऑप्शन दिखेगा कैम स्कैनर। कैम स्कैनर आप ढूंढ लीजिएगा, फाइल मैनेजर के अंदर ही आया होगा। और कैम स्कैनर के अंदर जो अभी अभी हमने फोल्डर बनाया, ये हमने बनाया six three two thousand twenty, ये वाला बनाया था हमने पीडीएफ, आज के डेट में हमने बनाया था। तो ये आपको दिखेगा। आप सॉरी ये बनाया था हमने six four, six four twenty twenty ये बनाया था। इसको हमने यहाँ से सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पे ओके, आप ध्यान से देख के ओपन करें, हमने ओके किया। ओके करते ही आपका टास्क सबमिट हो जाएगा और आपको टास्क सबमिटेड सक्सेसफुली का ऑप्शन भी आ जाएगा। तो इस तरीके से क्या जो भी आप पीडीएफ बनाएंगे वो कैम स्कैनर के अंदर जाएगा। कैम स्कैनर में आप जाएं और वहाँ पे आप सेलेक्ट करके उसको अपलोड करें, अपलोड हो जाएगा। पीडीएफ फाइल है, थोड़ी सी बड़ी होगी, इस वजह से थोड़ा सा टाइम लगेगा। एक बार में ये अपलोड अभी हो जाएगा। ये टास्क सबमिट सक्सेसफुली का ऑप्शन आ गया, ओके कर दें, टास्क आपका सबमिट हो गया। इस तरीके से आप फ़ोन से HTML और ये सारी चीज़ें कर सकते हैं और रन करा सकते हैं। इसमें आपको और भी बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं जो आप देख सकते हैं। जैसे यहाँ से हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस और भी दिखेंगे। जैसे जैसे फ़ी पेमेंट का ऑप्शन यहाँ पे है, बहुत सारे लोगों ने पूछा कहाँ ऑप्शन है, तो फ़ी पेमेंट का ऑप्शन है और बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस आपको दिखेंगे जो आप देख के अपना जो भी आगे का काम है वो कर सकते हैं। आई होप आपके लिए ये यूज़फुल हो और आप इसको वीडियो को आराम से देखें, एक को क-, एक टास्क कंप्लीट करने की कोशिश करें, आ-, बाकी सारे टास्क आपके आसानी से हो जाएंगे क्योंकि एक बार में आपको हैबिट हो जाएगी उसकी। So thank you so much.